Pakistan के हुक्मरान ये कहते थे कि हम सबसे दोस्ती करेंगे लेकिन किसी की गुलामी नहीं करेंगे। उस पाकिस्तान को फिर से बता दिया गया है कि आप दोस्ती करने लायक ही नहीं हो, सिर्फ और सिर्फ गुलामी कर सकते हो। इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान को लेकर ऐसे कड़े कदम उठाए हैं जिसके बाद पाकिस्तान की चीखें निकलने से कोई नहीं बचा सकता। दरअसल यूरोपीय यूनियन ने साफ कह दिया है कि GSP plus का जो स्टेटस है पाकिस्तान के लिए, अब वो पाकिस्तान के लिए दोबारा रिव्यू नहीं होगा। दरअसल यूरोपीय यूनियन बहुत महत्वपूर्ण है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि पाकिस्तान अपने कई सामानों को यूरोपीय यूनियन में बेचता है, यूरोप में बेचता है। लेकिन पाकिस्तान से यूरोप की दूरी 5016 किलोमीटर की है और पाकिस्तान का सामान यूरोप तक पहुंचने में 45 दिन लग जाता है। अब जब पाकिस्तान अपना सामान यूरोप को बेचता है तो उल्टे यूरोप की ओर से पाकिस्तान को एक छूट दे दी जाती है और यही छूट है GSP plus का दर्जा, जिसे अब छीन लिया जाएगा। और साल 2023 में पाकिस्तान को छोटा मोटा नहीं बल्कि $3 बिलियन के वार्षिक निर्यात मूल्य का नुकसान होगा। अगर अब ये कहें कि इसके पीछे पाकिस्तान के आतंकियों का साथ देना है तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। स्थानीय मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार अगर सरकार 2023 से आगे उनके लिए GSP plus विस्तार सुनिश्चित करने में विफल रहती है तो देश को लगभग $3 बिलियन के वार्षिक निर्यात मूल्य का नुकसान होगा। अब ये कैसे हो रहा पाकिस्तान के साथ, तो इसके पीछे की असली वजह है फ्रांस। फ्रांस का पाकिस्तान से रिश्ता इतना खराब है कि बार बार पाकिस्तान में फ्रांस के राष्ट्रपति के नाम पर आतंकवादियों से लेकर कट्टरपंथी जुलूस निकालते हैं। और इस साल जब से फ्रांस ने यूरोपीय संघ की अध्यक्षता संभाली है, यानी कि जब से फ्रांस के हाथ में आ गई है ये पावर, तब से पाकिस्तान के तो बहुत बुरे दिन चल रहे हैं, क्योंकि इस पावर से फ्रांस दुनिया के 27 देशों के सामने कौन सा मुद्दा रखना है वो तय करता है। और अब ये झटका पाकिस्तान को सोने नहीं देगा, क्योंकि वैसे भी पाकिस्तान का नींद चैन पहले से ही हराम है, वो कंगाल हो चुका है। दुनिया में उसकी छवि आतंकियों को पालने वाले देशों में की जाती है। खैर, इसमें कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान की हालत इतनी खराब है आतंकवाद की वजह से कि आज कोई देश पाकिस्तान पर भरोसा ही नहीं करता। और अब यही वजह है कि पाकिस्तान को यूरोपीय यूनियन ने बड़ा झटका दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak।